सब्सक्राइब नाव एंड प्रेस्ट बेल आइकन नेवर मिसन अपडेट असलाम उलाइकम एवर्यवन, hope that all of you are doing well आज का हमारा जो टॉपिक है, वो फाइनल एर प्रॉजेक्ट है इसमें हम फाइनल एर प्रोजेक्ट है, डिफर्न डिग्रीज के उनके रिलेटर डिस्कॉशन करेंगे जिसमें हमारे पास सबसे पहले MGT Management 619 का जो final year project है उसको हम discuss करेंगे Accounting and Finance 619 के project को हम discuss करेंगे Banking 619 के project को discuss करेंगे Commerce COM 619 के project को discuss करेंगे Eco 619 का जो final year project है उसको discuss करेंगे Finance 619 के final year के project को discuss करेंगे Human Resource Management HRM 619 इसी तरह MCM 619 MKT 619 और जो उसके लावा PAD Public Administration 619 और Psychology 619 ये सारे जो प्रोजेक्ट्स हैं हमारे पास इनके हम पैटर्म को और किस तरह से ये प्रोजेक्ट फाइनलिर का बनाया जाता है इन सारी चीजों को हम डिसकस करेंगे इसमें हमारे पास सबसे पहले Introduction आ जाता है प्रोजेक्ट्स के हवाले से Rules and Regulations University के कौन कौन से हैं Submissions का क्या Criteria होता है Instructions and Guidelines कौन कौन से होती हैं At the end हम इस प्रोजेक्ट्स को दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं सबसे पहले हम इसका Proposal Submit करते हैं Next हम उसके बाद इसके Final Project की जो File होती है उसको Submit करते हैं इनकी मजीद details जो हम वो Next हम अभी discuss कर लेते हैं सबसे पहले जो हम Introduction को देख लेते हैं Introduction में हम यह बताया गया कि इस तरह से हमारे डिग्री का जो Final Project होता है इसमें हमने अपनी डिग्री के Related All जो Letters हैं उसके हवाले से हमने अपनी Working को Show करना होता है इसकी जो हमारे पास सबसे पहली requirement है उसमें हमारे पास यह है कि हमारे Job Confirmation Letter हमारे पास होना चाहिए Project करने के लिए हमारे पास सबसे पहले इस चीज़ की Assurance होनी चाहिए कि हमें एक Job Holder है हमें यूनिवस्टी के Records में अपने आपको एक Job Holder शो करना होता है उसके लिए हमारे पास एक Job Confirmation Letter होना चाहिए इसका हमारे पास Format Available है किसी स्टूडन को चाहिए हो तो हमारे से WhatsApp पे Contact करके Job Confirmation Letter का Format ले सकते है उसके बार Next हमारे पास आजाता है पहले मैंने आपको बता दिया कि Job Confirmation Letter माने पास होना चाहिए उसके बाद हमने एक Topic स्लेक्ट करना होता है उसके परोपोजल बनाना होता है इसको मजीद हम आगे डिसकस करेंगे Next हमारे पास Final Project जो होता है हम उसकी फाइल को सम्मिट करते है Next हम जब Project File हमारी पास हो जाती है तो उसके बाद Teacher हमें Presentation बनाने के लिए कहते है हम Presentation Slides बनाते हैं और उसकी वाइबा वाइस के Related हम Preparation करते हैं और अपने Complete Project को उसमें एक्स्प्लेन करते हैं यह सारे मैंने आप Remainment Parts बता दिये मजीद अब हम इनको In Detail Next डिसकस करेंगे यहां पर एक छोटी सी Overall Summary बताई गई है किस तरह से हमारा जो Project है वो Complete होता है सबसे पहले Job का Information Later होता है फिर उसके बाद Proposal हमने बनाना होता है Next हमने Final Project बनाना होता है फिर Presentation and Viva Voice होती है Next Whole Course जो हमारा होता है सब कुछ Complete होने के बाद यह Passing वाली साइट पर जाता है फिर टीचर्स डिसाइड करते हैं सारी चीजों को Observation करने के बाद कि Student Pass है या नहीं उसके बाद Next हमारे पास कुछ Rules बताए गए है Job Confirmation Letter के हवाले से जो आपका Job Confirmation Letter है वो On The Job होना चाहिए Current Dates में आप एक Employ होने चाहिए किसी भी Company के उसके लावा बाकी मुझीड इसकी डिटेल आप यहां से रीड कर सकते हैं इसमें कोई इतना बड़ा इशू नहीं है उसके बाद आपने Proposer or Final Project सब्मिट करवाना होता है उसमें आपने References एट सेटरा जो भी किसी आपने डेटा लेना होता है उसको आपने मैंशन करना होता है Next जो आपका Total Work है वो प्लेजरिजम और Non-Referenced Material होना चाहिए कि आपका प्लेजरिजम भे वो किसी किसम का भी Compromise नहीं करते हैं प्लेजरिजम के हवाले से आपने बहुत ज़्यादा केरफुल रहना है Next आपके बस Passing and Failing का Criteria होता है यह Complete आप यहां से Read कर सकते हैं उसके हवाले से भी यही है कि आपकी सारी चीजे JCL ठीक है, Proposal ठीक है, Project File ठीक है Presentation and Viva सब कुछ आपने अच्छे तरीके से Represent की है तो आपको कोई इशू नहीं होगा उसको पास करने में Next यहां पर कुछ रूल्स और Regulations Viva Voice के रिलेटर दी है यह भी सिंपल है, इन में कोई इशू नहीं है स्टूडन को Problems नहीं होती अगर कोई स्टूडन पहले से Fail है तो नेक्स समेस्टर में इसको दुबारा से Re-Enroll करके इस समेस्टर को दुबारा से Study कर सकता है उसमें कोई इशू नहीं होता उसके लावा Next जो Submissions होती है वही सेम चीज़ है जॉब Confirmation Letter होता है उसके बाद Proposal of the Project होता है फिर Final Project है आपने Submit करवाना होता है फिर Presentation and Viva Guidelines के होदे से Working होती है उसके बाद अब Next हमारे पास आ जाता है जी कि जो हमारा Proposal होता है उसके अंदर कौन कौन सी चीज़े होती है किस तरह से Proposal बनाया जाता है उसके हवाले से मैं बाद को थोड़ा-थोड़ा हर चीज़ को थोड़ा से Explain कर दूँगा यही सारी Guidelines लिखी हूं यहीं को आप यहां से Read Out कर सकते है मैं जो हमारा Major Portion है उसकी तरफ आता हूं कि हमारे पास जो सबसे पहले हमारे पास हमने Project का Proposal Submit करना होता है Format of Proposal of Project उसमें हम किस तरह से Proposal बनाते हैं सबसे पहले हमने Title Page इस तरह से बनाना होता है एक उसके अंदर The Topic जो आपने Topic सेलेक्ट किया होता है उसको Show करना होता है Name and Idea of the Student शोड़नी होती है Name of the University, University Logo, Date of Submission At the end मैं आपको किसी Student का Proposal भी दिखा दूँगा और Project भी Complete बना हुआ दिखा दूँगा Next आपके पास Table of Content होना चाहिए Proper ये एक एक पेज़ पे आपने ये सारी चीज़े करनी है Next आपका जो Chapter No.1 होगा Proposal का उसमें आपने Introduction देना है Next आपने उसके बारे में Background का लिखना है कि उस Topic में पहले से क्या Working होई है किस तरह के लोगों ने कैसे कैसे काम की है Next आपको ने जो Topic Select किया वो उसके आपने Objectives के बारे में Explain करना है कि उस Topic के क्या Objectives है उस Research Work के जो आप करने लगे है Next उसकी Significence क्या है जो आपको आपने सेलेक्ट किया उसकी क्या Significence है क्या आप रिप्रेजेंट करना चाहते है Next आपका Chapter No.2 Methodology के Related आजाता है Methodology में आपकी कौन कौन सी चीज़े होती है सबसे पहले आपके पास Type of Research होता है कि आपकी जो Research Type है वो कौन सी है Quantitative है, Qualitative है कि आपने जो Research Methodology यूज करना ही वो कौन सी है Data Collection Source जो है वो आपका कौन सा है Primary है, Scandry है Primary में कौन कौन सा है Scandry में कौन कौन सा है जो आपने खुछ चूज करने होते है Research Out करके उसके बाद Data Collection Tools जो है आपके Instruments के Related उसमें अब आपने बताना होता है कि आप किस तरह से अपना Data Collect करते हैं उसमें Questionnaires आ जाते हैं Interviews आ जाते हैं Different चीज़ें इस तरह किया जिनिन में से कोई आपने एक Select करके अपना Data Collection करनी होती है उसके बाद Subjects and Participants आपने Select करने होते हैं कि कौन सी Population होगी कितनी होगी उसका Sample Size क्या होगा Sample Framework क्या होगा और वो जो Sampling technique आपने कौन सी Use किया रिजन है उसके बाद Fieldwork और Data Collection के बारे में आपने बताना है कि वो आप किस तरह से Data Collect करेंगे आप कैसे शोर करेंगे कि Quality Control होगी Data Collection में और वो सारा Procedures, Practical Issues वगरा को आप किस तरह से Manage करेंगे वो सारा आपने यहाँ पर बताना होता है उसके बाद Data Processing and Analysis के बारे में आपने बताना होता है कि Data Processing और Analysis आप किस तरह से करेंगे MS Excel में करेंगे SPSS में करेंगे और आपके जो Final Results वगरा होगे Next आपने References बताने होते हैं कि आपने उपर जो Literature Review वगरा अगर आपने किया है तो उसको आपने अपनी Self Writing में करने के लिए वो डेटा था वो कहां से किन Researches का आपने यूज किया था यहां तक तो आपका Complete Working थी वो आपकी प्रोजेक्ट के प्रोपोजल की थी यहां पर आपका प्रोजेक्ट प्रोपोजल कम्प्लीट होता है Next आपके पास आ जाता है Format of the Final Year Project Final Year Project आपका क्या होगा उसका प्रोपोजल उसका जो फॉर्मेट है इस तरह से आपने एक प्रोपर अपना टाइटल पेज बनाना है प्रोजेक्ट का टॉपिक यहां पे लिखना है उसकी यह डिस्क्रिप्शन लिखी हुए है किस तरह दे आपने बताना है यह आपने Complete इस तरह से लिखना है Next आपने Submission, Student ID, Found Size यह सारी चीज़े यह डिटेल देनी है यह आपका Title पेज बन जाता है यहां पर आपने Dedication देनी है Optional आप चाहे इसको छोड़ भी सकते है Next आपने Acknowledgement बताना है उसको आप अपनी Self Writing में लिख सकते है Abstract आपने Project की Summary लिखनी है यहां पे Complete उसको डिसक्राइब करना है Next यह Table of Content की Spacing वगएरा के हवाले से यहां पे Detail बताई हुई है उसके बाद Chapter No.1 आपका है Introduction के हवाले से है Background of the Project क्या है Objectives आपकी क्या है यह Major Portions आपका Almost Proposal वाला ही आजाता है थोड़ी सोड़ी चीज़े आपने इसमें explain करनी होते है Significants आजाती है Chapter No.2 आपका Literature Review आजाता है कि आपका जो टॉपिक आउसको अलड़ी कितने लोगों ने किस-किस तरह से काम किया उनके क्या रिजल्ट से उन सारी चीज़ों को आपने One by by One explain करना होता है Next आपके Research Methodology आजाती है Data Collection आपका Source पर आ है Data Collection Tools आपने कौन से यूज़ किया है यह सारी चीज़े explain करनी होती है Subject Participants कौन कौन से है Target Population क्या है Sample Size क्या है Technique कौन से यूज़ की है Each and Everything आपने यहां पर explain करनी होती है Same आपने analysis करने के लिए आपने SPSS Excel में किस तरह से analysis किया यह data को यूज़ किया वो सारी चीज़ें आपने explain करके उनको one by one यहां पर बताना होता है Data analysis होता है उपर से आपने अपने software select करने के बाग उसमें data analysis करना होता है summary आपने लिखनी होती है limitations आजाती है each and everything one by one आपने यहां पर explain करनी होती है तो यहां पर आपके next same referencing उसी तरह से आजाते है इसको आपने APA formatting में explain करना होता है यहां पर आपका जो है वो जो final project है उसकी file भी complete हो जाती है मजीद आपको कुछ हमारे students के results वगरह है भी show कर देता हूं और साथ यहां अपको एक project का proposal और project के जो final file है वो भी show कर देता हूं यह हमारे पिछले students के कुछ projects है इसमें मैं आपको सबसे पहले यहां पर proposal को show कर देता हूं यह हमारे एक student का यहां पर पर p로p luc mutual है इस तरह से आपने एक बनाना होता है टाइटल पेज बनाना होता है यह आपने सारी चीज़े वन बाई वन इसके अंदर एक्स्क्लेइन करनी है तो यह आपका complete project proposal होता है next आपको मैं project file भी इसी student की दिखा देता हूँ आपने फिर इसकी project file भी बनानी होती है project file भी आपके सामने available इस तरह से आपने complete इसमें working करके graph, tables, आपको सब कुछ और आपने questionnaires बगरा वो सारी चीज़ें यूज़ें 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 करनी होती है यहाँ पे हमारे पास next हमारे student है सारा खान जिसका spare public administration का project था और grade book से आप देख सकते हैं अलहमदोलिल्ह ये पास है P लिखा हुए, P for pass इसका CGP नहीं होता, directly pass और fail लिखते हैं वो उसके बार next हमारे student है मुहम्मद बिलाल, इनकी हमारे पास internship report थी कॉमाई 619 की, इनका भी grade book से आपको result शो कर देते हैं यहां पे आपके सामने है कॉमाई 619, internship report अलहमदोलिल्ह ये भी pass है आपके सामने है उसके बार next हमारे student है सेयद रुकफरकान अबासी साहब इनका MGT 619 का project था हमारे पास ये भी grade book में से आपको show कर देते हैं MGT 619 final year project अलहमदोलिल्ह ये भी pass है P4 pass है, F4 fail है पहले इनों ने ये किया था लेकिन ये fail हुए थे बाद में ने हमारे पास किया तो ये pass होगे next हमारे student है मुहमदाफाक इनका कॉमाई 619 के इंटरंशिप report थी अलहमदोलिल्ह ये भी pass है और इनका भी कॉमाई 619 ये F इनका है पहली दफ़ा इनों ने कहीं और से बनवाई थी इस दफ़ा लास्ट बे इनों ने fall 2022 में हमसे बनवाई गिया है तो अलहमदोलिल्ह ये भी pass है इस दफ़ा वाले अपने result में ये जो भी semester end हुआ है fall 2022 उसके बाद next हमारे student है मुहमद कासिम रियाज साब इनका भी हमारे पस MGT 619 का final aid का project था इनका भी great book से आपको result शो कर देते हैं जो के आपके सामने है MGT 619 इससे पहले इनोंने दो तीन try की थी लेकिन हर दफ़ा ये fail होते रहे हैं और इनोंने हमसे project अपना करवाया तो आपके से ये पास हो गए इनकी degree भी complete हो गई है उसके बाद next हमारे कुछ students हैं मजीद अगर आप किसी किसम का कोई issue हो तो आप हमारे साथ discuss कर सकते हैं ये screen पे भी हमारा what's up number show हो रहा है okay next हमारे जो student हैं वो है मुहमद अदिला शिर्फ साब इनके HRMI 649 की internship report थी जो के अलहमद लिला ये भी पास हो चुके हैं इनका भी grade book से आपको result show कर देते हैं जी ये देखें HRMI 649 internship report human resource management पास झांप्ले लिकर न्जड़ के लाई अपको ह on सकता सथपर झांपनी झांपनी वो जचस lançtradक मो झांपनी क्रमारे आपको चांपनी झांपनी करी Occण ैं सेलान thankful जो जो जँबो ये उत्यार देखेंक nut में सmazग अरी ह reward झाल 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 नेक्स्ट हम आपको अपने कुछ स्टूडंट्स के इंटर्शिप रिपोर्ट्स और प्रोजेक्ट्स के रिजल्ट्स वगरा करवा देते हैं जिन्होंने अभी ये प्रिविए स्मेस्टर एंड हुए उसमें हमसे अपनी वर्किंग वगरा करवाई थी तो ये हमारे एक अचर माई 619 की इंटर्शिप रिपोर्ट थी तो ये देखें ये अभी सिप्रिंग 2022 में इन्होंने कम्प्लीट किया और यहां पर पास भी लिखा हुआ है तो यहां पर पास और फेल का ज़स्ट होता है इंटर्शिप रिपोर्ट और प्रोजेक्ट के अंदर यहां पर वह मार्क्स और ग्रेड्ज वगरा शो नहीं करते हैं वो आपकी अवराल ट्रांस्क्रिप्ट और डिगरी के अंदर आटोमेटिकल याइड हो जाते हैं तो उस चीज़ का इतना इशू नहीं होता कि यहां पर शो करें क्योंकि प्रॉब्लम्स में भी किसी भी यह यूनिवस्ट आट रीड्याइट की की तो फिर उसके बाद हमने इसको मजीद इंप्रॉव किया था और नेक्स डब हमने इसको लास्ट पे सब्मिट किया था यह लास्ट चांस पे लिए लीड्यायाट में चलके देखते हैं यहां पर यह पास हो गई थी अधिट निड्याट पाइनल में यह पास होगी थी उसके बाद सब्मिशन और पावर पॉइंट स्लाइड ओवराल रिजल्ट आपने शो कर लिए यह LMS यहां पर अपलोड होने वाल है तो ग्रेड बुक में से मैंने आपको दिखा दिया है कि इनकी रिपोर्ट हमारे पास कम्प्लीट हो गई थी नेक्स्ट हमारे एक और स्टूड़न्ट है आमिर सजाद साब इनका भी आपको MGT619 Final Year का प्रजेक्ट था हमारे पास इसका भी हम आपको ग्रेड बुक में दिखा देते हैं अभी जो समेस्टर एंड हुआ है इसमें इन्होंने भी कम्प्लीट किया है और इनका भी अलहम्दुलिला से कम्प्लीट हो गया पास हो गया स्प्रिंग 22 MGT619 Final Year प्रजेक्ट और यह यहां पर पी लिखा हुए आपके सामने क्लियर है इनका भी प्रजेक्ट कम्प्लीट होगा बाकी इनकी वर्किंग वगारा भी मैं आपको मजीद डिटेल में दिखा देता हूँ यहां पे असाइन्मेंट्स में और इसके बाकी सार प्रोजेक्ट इच एवरीटिंग यहां पर भी आपको जेरो जेरो ही शो हो रहा गा मार्क मैं लेकिन जो हमारे पास पॉर्किंग का वो हमें यहां पे इंस्ट्रक्टर कॉमेंट से पता चलता है कि वह उसका क्या स्टेटस है फाइनल हमने यह जए अपनी सब्मिशन वगरा यहां पर यह अपडेट होने वाले हैं, प्रीवियस का भी अपडेट नहीं हुआ, इनका भी नहीं हुआ, लेकिन रिजल्ट में आपने ग्रेड बुक में जाके देख लिया है, कि इनके जो प्रोजेक्ट और इंटर्शिप रिपोर्ट्स हैं, वो दोनों कम्प्लीट हैं, उस इनके चीज़ नोटिस कर रहे होंगे कि जो मुस्ली स्टुडेंट्स हैं, उनकी जैस्ट इंटर्शिप रिपोर्ट या प्रोजेक्ट ही रहते हैं, क्योंकि स्टुडेंट फर्स्ट टाइम में खुड ट्राई करते हैं, उनसे वह क्लियर नहीं होता तो फिर एक्ट्र समेस् रिजल्ट ये देखें, MGTI 619 इंटर्शिप रिपोर्ट ये इनकी पास है, यहां पर हमारे पास एक स्टुडेंट है, फरुख इम्तियाज, इनका हमारे पास प्रोजेक्ट था, फाइनल इयर का, HRM 619 विमन रिसॉर्स मैनेजमेंट का, इनका भी आपको ग्रेड बुक में से रिजल्ट दिखा देते हैं, यह देखें, सिप्रिंग 2022, अभी जो लिटेस मैस्ट रेंड हुआ है, HRM 619 फाइनल प्रोजेक्ट, हमरे सॉर्स मैनेजमेंट, पास, नेक्स्ट हमारे एक स्टुडेंट है, महभूग वसीम साब, इनका भी हमारे पास प्रोजेक्ट था, MGT 619 स से दिखा देते हैं, अभी इनका भी क्लियर हो गया है, यह देखें, सिप्रिंग 2022, फाइनल ये प्रोजेक्ट और पास, हमारे एक स्टूडेंट है, सर्मत अली खान, इनकी भी हमारे पास इंटर्नशिप रिपोर्ट थी, MGT 619, MBA की, सप्लाइचेन मैनेजमेंट के रिलेटे से, अभी इनका भी लेटेस्ट रिजल्ट आया है, सिप्रिंग 2022, MGT 619, और इंटर्नशिप रिपोर्ट मैनेजमेंट, यह देखें, इनका सब्जेक्ट भी पास हो गया हुए, लास्ट टाइम इन्होंने खुद किया था, आपके सामने F लिखा हुए, वो इनका फेल हो गया और अलहमदुलिल्लास इनकी रिपोर्ट पास हो चुकी है, नेक्स्ट हमारे पास एक यह स्टूड़न्ट है, इनका हमारे पास प्रोजेक्ट था, इको 620 का, इनका भी आपको ग्रेड बुक में से रिजल्ट दिखा देते हैं, यह शान्जा शेहजाद का रिजल्ट आपके सामने अवेलेबल है, यहां से आप देख लें कि यह देखें, इको 620 का प्रोजेक्ट था, सप्रिंग 2020 अभी यह जो स्मेस्टर एंड हुआ है, फाइनल इयर प्रोजेक्ट, इकनॉमिक्स, यह पी पास आपके सामने है, नेक्स्ट हमारे एक स्टूड़न्ट है, मुहमद हस तो लास्ट ताइम इन्होंने खुड ट्राई की थी, लेकिन यह फेल हो गए था, इस दफ़ा इन्होंने हमारे पास से अपनी वर्किंग करवाई थी, इसका भी ग्रेड बुक से मैं आपको रिजल्ट चेक करवा देता हूँ, यह मुहमद असन्द आउद साहब है, इनकी ड का प्रजेक्ट था, वो क्लियर नहीं हुआ था, उसके बाद इस दफ़ा हमने उनको इंटर्शिप रिपोर्ट करवा कर और उनका प्रजेक्ट है वो कंप्लीट करवा दी और यह पास हो चुके हैं, यह नेक्स्ट हमारे एक स्टूड़न्ट थे, वल्यूला, और इनकी रेजल्ट आपको ग्रेट बुक से दिखा देता हूँ, यह देखें, सब्रिंग 2022 कॉम आई 619 इंटर्शिप रिपोर्ट कॉमरस की और यह पी पास आपके सामने हैं, पास आपकी अाया ह does देखें, सब्सक्या का तर आपकी सामने हैं, सब्द्चर वर्वोर्त अपकी का तर आपकी, पास आपकी साम आपकी आपकी हैं,